राजस्थान सरकार में सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच एक बार फिर नई जंग छिड़ चुकी है। दरअसल ये पूरा मामला सचिन पायलट के जन्मदिन से जुड़ा हुआ है। कोरोना से नहीं, पायलट के दावे से उड़ गई सिस्टम की नींद। कलेक्टरों स्वास्थ्य विभाग को आंकड़ा जुटाने में लगाया, सीएमओ को भी हजम नहीं हो रहा पैंतालीस हजार यूनिट के रक्तदान का आंकड़ा। वहीं आला कमान तक एक दूसरे को नीचा दिखाने की कवायद हुई शुरू। दरअसल ये पूरा मामला सात सितंबर को सचिन पायलट का जन्मदिन से जुड़ा हुआ है। सचिन पायलट का जन्मदिन राजस्थान में बड़े धूमधाम के साथ मनाया गया था। वहीं इस जन्मदिन के बहाने सचिन पायलट ने आला कमान तक शक्ति प्रदर्शन भी किया था। अब ये शक्ति प्रदर्शन का आंकड़ा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को भी हजम नहीं हो रहा। वहीं चिकित्सा विभाग की टीम और कलेक्टर को जांच के आदेश भी अशोक गहलोत ने दे दिए हैं कि आखिर पैंतालीस हजार यूनिट रक्तदान कैसे हुआ। वहीं दूसरी तरफ अब हर ब्लॉक स्तर पर ये जांच की जाएगी। वहीं जिला कलेक्टर को ये निर्देश दिए गए हैं कि जितने भी आपके अंडर में ब्लॉक है वहां पर जांच की जाए कि ये आखिर कैसे हुआ पैंतालीस हजार यूनिट। वहीं दूसरी तरफ सचिन पायलट और अशोक गहलोत एक दूसरे को नीचा दिखाने की खूब कोशिश कर रहे हैं। दरअसल इसकी शुरुआत मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने हाल ही में स्टेटमेंट में कर दी है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और चिकित्सा मंत्री ने सभी जिला कलेक्टरों को आदेश दिए हैं कि पैंतालीस हजार यूनिट रक्तदान कैसे हुआ और दूसरी तरफ इनकी जांच के आदेश भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दे दिए हैं। यानी कुल मिलाकर बात की जाए तो सचिन पायलट ने सात सितंबर को अपने जन्मदिन के बहाने राजस्थान में शक्ति प्रदर्शन किया था, जिसमें पैंतालीस हजार यूनिट रक्तदान हुआ था। बल्कि ये जन्मदिन देश ही नहीं विदेश में भी चर्चा बन गया था। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।